ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है sensitivity. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा स्क्रीनिंगfordiseases वाले चैप्टर का अगला topic, that is sensitivity and specificity. ठीक, अब स्क्रीनिंगfordiseases वाले चैप्टर में हमने सारे टॉपिक किए हुए हैं, जैसे कि हमने स्क्रीनिंग पढ़ा था, उसके टाइप्स, यूजेस, एग्जांपल्स पढ़े थे। उसके, उसी के तहत हमने multiphasic screening, mass screening, high risk screening ये सब देखा था। फिर हमने प्रिस्क्रिप्टिव स्क्रीनिंग देखा था, प्रोस्पेक्टिव स्क्रीनिंग देखा था। ठीक, उसके बाद हमने बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक किया था, that is screening test और डायग्नोस्टिक टेस्ट के बीच में डिफरेंस। फिर हमने लीड टाइम पढ़ा था, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये। फिर हमने अलग अलग क्राइटेरियाज देखे थे कि कौन कौन सी डिजीज है जिनको स्क्रीन किया जाना चाहिए और फिर स्क्रीनिंग टेस्ट के क्या क्या क्राइटेरिया होने चाहिए, ये भी देखे थे। ठीक, उसी के अंदर हमने स्क्रीनिंग टेस्ट की वैलिडिटी देखी थी, प्रिसीजन और एक्यूरेसी देखा था। उसके बाद बहुत important topic that is two by two table in screening test देखा था। इसी के तहत हमने true positive, true negative, false positive, false negative, sensitivity, specificity, positive predictive value, negative predictive value का फॉर्मूला क्या होता है और न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करते हैं ये देखा था। ठीक, तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आप चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे तो प्लेलिस्ट में स्क्रीनिंगfordiseases वाले प्लेलिस्ट खोलोगे तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस इनके नोट्स के साथ आपको मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारे आज का topic that is sensitivity and specificity. पहले शुरू करते हैं sensitivity कि भाई sensitivity क्या होता है। ठीक, अब हम ना इससे पहले वाले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि sensitivity का फॉर्मूला क्या होता है, टू बाय टू टेबल में उसका कॉलम कौन सा होता है। तो अभी सिर्फ थ्योरेटिकल पार्ट, प्रैक्टिकल पार्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से न्यूमेरिकल हमने उसका सॉल्व किया था। आप चाहोगे तो चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे, उसके अंदर स्क्रीनिंगfordiseases वाले प्लेलिस्ट खोलोगे, उसके अंदर देखोगे तो two by two table screening test की ये वाला एक वीडियो है, उसके अंदर हमने बहुत अच्छे से उसको डिस्कस किया है, आप चाहो तो उसको देख सकते हो। ठीक, तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक that is sensitivity. अब sensitivity का मतलब क्या होता है सिंपल भाषा में? sensitivity, हम sensitivity किसकी निकाल रहे हैं? हम sensitivity निकाल रहे हैं स्क्रीनिंग टेस्ट की। ठीक, तो स्क्रीनिंग टेस्ट में sensitivity का मतलब है उस टेस्ट की क्षमता कि वो बीमार लोगों को ढूंढ के निकाल पाए। सिंपल, उस टेस्ट की क्षमता कि वो बीमार लोगों को ढूंढ के निकाल पाए, यानी कि किसको ढूंढ के निकाल पाए? ट्रू पॉजिटिव लोगों को। ट्रू पॉजिटिव हमने बताया था ना कौन होते हैं। ट्रू पॉजिटिव वो होते हैं जिनको हमारे टेस्ट ने तो पॉजिटिव बोला और एक्चुअली उनको डिजीज भी थी, दैट इज ट्रू पॉजिटिव। तो sensitivity में ना ट्रू पॉजिटिव शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये ट्रू पॉजिटिव याद रखना, बाकी सब अपने आप समझ में आ जाएगा। सब कुछ एक्चुअली जो लिखा है ना वो यही है कि ये लोग ट्रू पॉजिटिव कितना निकाल पाएगा ये टेस्ट, दैट इज उसकी sensitivity. तो एक बात याद हो गई कि भैया sensitivity शब्द आए तो मतलब तुमको ट्रू पॉजिटिव ये शब्द याद रखना है, ठीक। तो अब ना बाकी सारी चीजों में एक ही चीज लिखी, देखो सबसे पहली चीज कि sensitivity क्या होती है, आ, किसी टेस्ट की क्षमता कि वो ढूंढ के निकाल पाए बीमार लोगों को, या फिर कहना चाहिए ट्रू पॉजिटिव लोगों को, है ना। या दूसरी भाषा में कहा जाए कि एक टेस्ट की क्षमता कि वो करेक्टली डायग्नोज कर पाए बीमार लोगों को जिनको वो कंडीशन है, तो डायग्नोज कर पाए बीमार लोगों को, यानी कि ट्रू पॉजिटिव निकाल पाए, सिंपल। ऐसे ही sensitivity का मतलब क्या होता है? sensitivity का मतलब है, sensitivity is to to rule in a disease, to rule in a disease यानी कि कि भैया उन बीमार लोगों को निकाल पाए, कि रूल इन कर पाए कि हाँ भैया इन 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 ये जैसे ना इन इन लोगों में से ये लोग बीमार है, रूल इन, ये कौन है हमारा ट्रू पॉजिटिव जो है ना, कि ये ये लोगों में से ये बीमार है, तो रूल इन अ डिजीज कि भैया तुम तो बीमार हो ही हो, दैट इज sensitivity. समझ गए? तो sensitivity का इनफैक्ट हमने फॉर्मूला भी देखा था टू बाय टू टेबल में कि ये वाला जो कॉलम होता है डिजीज प्रेजेंट वाला कॉलम जो होता है, ये sensitivity वाला कॉलम होता है, क्योंकि sensitivity का फॉर्मूला होता है true positive upon total disease, true positive upon total disease into hundred. तो यही तो ये वाला कॉलम है, देखो true positive upon total diseased into hundred, that is sensitivity का फॉर्मूला। तो जो डिजीज्ड वाला कॉलम होता है ना, ये डिजीज प्रेजेंट वाला कॉलम, ये एक्चुअली sensitivity वाला कॉलम होता है। समझ गए? sensitivity का सिंपल सा मतलब समझ में आया कि किसी भी टेस्ट की sensitivity मतलब उसकी ट्रू पॉजिटिव निकालने की क्षमता। बाकी सब जगह वही लिखा है कि बीमार लोगों के परसेंटेज को निकालने की क्षमता या डायग्नोज करना बीमार लोगों को, यानी कि ट्रू पॉजिटिव निकालने की क्षमता, या रूल इन करना डिजीज, रूल इन करना डिजीज मतलब सेंसिटिव, ये टेस्ट ने ढूंढ के निकाला कि हाँ भैया तुम तो बीमार हो ही हो, मतलब ट्रू पॉजिटिव। एक ही चीज है सिंपल भाषा में, अलग-अलग एमसीक्यूज जो आते हैं इसलिए अलग-अलग सेंटेंस में लिखा है, लेकिन भाषा सेम है। ट्रू पॉजिटिव निकालने की क्षमता, दैट इज ट्रू पॉजिटिव.
अब फॉर्मूला भी देख लेते हैं, हालांकि न्यूमेरिकल जब सॉल्व कर रहे थे तो हमने इसका फॉर्मूला देखा था, फिर से एक बार देख लेते हैं कि sensitivity का मतलब होता है, sensitivity का जो फॉर्मूला होता है true positive upon total diseased into hundred. समझ गए? अब कई किताबों में तुम्हारे ये भी दिया होगा true positive upon true positive plus false negative into hundred. तो एक्चुअली में ये true positive plus false negative total disease ही तो है। ये देखो, ये है true positive plus false negative equals to total disease. तो वो मतलब वही है जो किताब में लिखा है। मैं बोलता हूं कि अगर याद रखना है ना तो इसको याद करो, इसको याद मत करो, कंफ्यूज होते हैं इनको याद करने से। मैं बोलता हूं ऐसे याद करो। sensitivity का फॉर्मूला है true positive upon total diseased into hundred, that is sensitivity का फॉर्मूला। तो वही जो हमने बोला था, ये डिजीज प्रेजेंट वाला कॉलम हमारा sensitivity का है, तो sensitivity का फॉर्मूला है true positive upon total diseased into hundred. ये हमारा sensitivity का फॉर्मूला हो गया। और ये जो डिजीज प्रेजेंट वाला कॉलम है ये पूरा sensitivity वाला कॉलम है। ठीक, अब ना इंटरप्रिटेशन कैसे लिखते हैं कि मान लो कि तुम्हारे न्यूमेरिकल में तुमने लिख दिया कि भैया sensitivity तुमने पूरा का पूरा न्यूमेरिकल दिया हुआ था तुमको, हमने वो भी पिछले वीडियो में सॉल्व किया है, तो उसको देख लेना, उसका जितना भी आंसर आए, कोई भी जो तुमको न्यूमेरिकल दिया हो तो उसका जितना भी आंसर आए, ठीक है, इससे सॉल्व करने पे मान लो कि न्यूमेरिकल तुमको दिया गया था, सॉल्व करने के बाद तुम्हारा आंसर आया 90, यानी कि तुम्हारी sensitivity कितनी निकली 90%। तो अब इसका इंटरप्रिटेशन कैसे लिखोगे? क्या होता है ना, न्यूमेरिकल जब देते हैं उसके बाद आपसे बोलते हैं calculate the relevant data and interpret your result. तो कैलकुलेट द रेलेवेंट डेटा में तो आप sensitivity, specificity, positive predictive value, negative predictive value निकालोगे, और इंटरप्रेट योर रिजल्ट में आप ये इंटरप्रिटेशन लिखोगे। ठीक है, sensitivity का अलग, specificity का अलग। तो sensitivity का इंटरप्रिटेशन जब आप लिख रहे हैं तो मान लो आपका आंसर आया है 90, तो 90 का मतलब है कि sensitivity आपकी कितनी आई है 90%। तो इंटरप्रिटेशन में आप लिखोगे कि 90% of the diseased individuals or diseased people screened by this test will give true positive result. तो एक्चुअली वही तो हमारा मेन मोटो था ना, उतनी देर से क्या बोल रहा हूँ, sensitivity का मतलब क्या होता है, sensitivity का मतलब होता है ट्रू पॉजिटिव निकालने की क्षमता। तो 90% आया, 90 आया, तो 90% जो होंगे वो ट्रू पॉजिटिव होंगे, है ना। अब यार देखो, जो तुमने डिजीज्ड पीपल में अगर 90% जो है वो ट्रू पॉजिटिव है तो बचे हुए ये डिजीज पीपल अगर आपका 100% है तो 90% अगर डिजीज ट्रू पॉजिटिव है तो बचा हुआ 10% कौन होगा? फॉल्स नेगेटिव होगा। तो वही तो यहाँ लिखा हुआ है कि रिमेनिंग 10% जो है वो फॉल्स नेगेटिव होंगे, क्योंकि हमने बताया था ना कि sensitivity तो भैया जे वाले कॉलम में खेलेगा, तो अगर ये वाले कॉलम में खेलेगा तो भाई साहब अगर ये 90% है तो ये 10% होगा। इंटरप्रिटेशन वही तो है कि अगर आपका ये फॉर्मूले से सॉल्व करने के बाद आंसर 90 आता है तो यानी कि आपका sensitivity 90% आई है, तो आप इंटरप्रिटेशन ऐसे लिखोगे कि जब 90% of the diseased people screened, कि डिजीज्ड पीपल जब हमने स्क्रीन टेस्ट लगाया तो 90% जो है वो ट्रू पॉजिटिव देंगे डिजीज पीपल में से, जबकि 10% जो है डिजीज पीपल वो फॉल्स नेगेटिव रिजल्ट देंगे। ये आपका sensitivity टेस्ट है कि अगर टोटल जो है आपके 100 बीमार लोग हैं, 100 डिजीज्ड पीपल हैं, यानी कि 100 बीमार लोग हैं, इन पे जब आप ये वाला स्क्रीनिंग टेस्ट लगाओगे जिसकी 90% sensitivity है, तो ये स्क्रीनिंग टेस्ट लगाने के बाद 90% आपको ट्रू पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा, जबकि 10% जो है वो false negative answer, false negative show करेंगे। ठीक, तो समझ गए कि sensitivity को इंटरप्रेट कैसे करते हैं कि अगर आपने बीमार लोगों में, आपको पता है कि भैया ये 100 लोग बीमार हैं, तो उसमें अगर स्क्रीनिंग टेस्ट लगाया तो ना 90% वो ट्रू पॉजिटिव रिजल्ट देगा, जबकि 10% वो फॉल्स नेगेटिव रिजल्ट देगा आपका ये sensitivity टेस्ट जिसकी sensitivity 90% है। सिंपल, समझ गए? तो ये थोड़ी सी जानकारी रखना, समझ लेना इसको थोड़ा सा कि इंटरप्रिटेशन कैसे लिखते हैं। सिंपल ये वाली जो लाइन है ना, इसमें जो आपका आंसर आएगा उसमें यहाँ पे लिख दो 90%। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपका आंसर आता सेवेंटी, तो sensitivity हो जाती है आपकी 70, तो आप लिखते कि भैया 70% disease people screen by the test will give true positive, जबकि बचा हुआ कितना होता, बचा हुआ आपका होता 30, तो फिर आप कहते हैं रिमेनिंग 30% जो है वो फॉल्स नेगेटिव रिजल्ट देगा। सिंपल। तो ऐसे इंटरप्रिटेशन लिखते हैं sensitivity का। ठीक, उसके बाद थोड़ी सी जानकारी कि भैया कुछ एमसीक्यूज जो आते हैं उस बेसिस पे थोड़ी सी जानकारी। तो स्क्रीनिंग टेस्ट, अगर किसी स्क्रीनिंग टेस्ट बहुत हाई sensitivity है, किसी कोई स्क्रीनिंग टेस्ट है जो बहुत हाई sensitivity वाला स्क्रीनिंग टेस्ट है, वो क्या सजेस्ट करता है कि Those testing positive are likely to have the disease. मतलब कि स्क्रीनिंग टेस्ट अगर कोई बहुत हाई sensitivity वाला स्क्रीनिंग टेस्ट है तो मतलब अगर वो जितने भी वो टेस्ट पॉजिटिव दे रहा है ना, उसमें ज्यादा से ज्यादा लोग डिजीज्ड होंगे। क्यों? क्योंकि sensitivity का मतलब क्या होता है, हमने बोला था sensitivity का मतलब होता है ट्रू पॉजिटिव निकालने की क्षमता। तो अगर sensitivity बहुत हाई है तो जितने भी उसने पॉजिटिव दिए हैं उसमें से ज्यादा से ज्यादा लोग ट्रू पॉजिटिव होंगे। ट्रू पॉजिटिव होंगे यानी सच में बीमार होंगे, सच में बीमार होंगे तो वही तो लिखा है likely to have the disease. और ये ना और ज्यादा वो होता है जब डिजीज प्रिवलेंस अगर किसी जगह पे काफी हाई होना, तो सिंपल सी बात है अगर किसी जगह पे बहुत ज्यादा डिजीज फैली हुई है, बहुत ज्यादा लोग बीमार हैं, तो ज्यादा से ज्यादा जो टेस्ट पॉजिटिव है ना वो आपको बीमार निकलेंगे, यानी ट्रू पॉजिटिव ज्यादा से ज्यादा निकल के आएगा। एक्चुअली वही हमने नीचे लिखा भी हुआ है कि एक स्क्रीनिंग टेस्ट में अगर एक स्क्रीनिंग टेस्ट की ट्रू पॉजिटिव बहुत हाई आ रहा है, यानी कि ट्रू पॉजिटिव बहुत हाई आ रहा है, उसका मतलब ये है कि यार उस जगह पे ना प्रिवलेंस का मतलब क्या होता है? प्रिवलेंस का मतलब होता है कि टोटल केसेस, टोटल केसेस मतलब new case plus old case. ऐसे ही इंसिडेंस का मतलब क्या होता है? न्यू केसेस। तो प्रिवलेंस का मतलब होता है टोटल केसेस, यानी कि बीमारी बहुत ज्यादा है उस जगह पे, तो बहुत ज्यादा ट्रू पॉजिटिव निकल के आ रहे हैं, तो आप ये कह सकते हो कि यार यहाँ पे प्रिवलेंस ऑफ द डिजीज भी बहुत ज्यादा हाई होगा। समझ गए? वैसे ही अगर उसका दूसरा दैट इज अगर फॉल्स पॉजिटिव बहुत ज्यादा हाई निकल के आ रहे हैं, यार फॉल्स पॉजिटिव बहुत ज्यादा हाई निकल के आ रहे होंगे तो बट ऑब्वियसली ट्रू पॉजिटिव जो होगा वो लो हो गया होगा। अब ट्रू पॉजिटिव का मतलब क्या होता है? ट्रू पॉजिटिव का ट्रू पॉजिटिव का मतलब समझो, ट्रू पॉजिटिव का मतलब है बीमार लोग, डिजीज। तो इसको ऐसे याद कर सकते हो कि भैया ट्रू पॉजिटिव बहुत ज्यादा है यानी उस जगह पे बीमारी बहुत ज्यादा है, ऐसे याद कर सकते हो। मतलब कि ट्रू पॉजिटिव बहुत ज्यादा है मतलब बीमारी बहुत ज्यादा है, यानी बीमारी का प्रिवलेंस बहुत ज्यादा है, है नहीं? तो वैसे ही ट्रू पॉजिटिव जो हमारे टेस्ट ने पॉजिटिव दिया और सही में भी होता है। ऐसे ही अगर फॉल्स पॉजिटिव ज्यादा आ रहा है, फॉल्स पॉजिटिव ज्यादा आ रहा है यानी कि जो ट्रू पॉजिटिव होगा वो कम होगा, ट्रू पॉजिटिव कम होगा तो डिजीज भी कम होगी, और डिजीज भी कम होगी तो प्रिवलेंस भी कम होगा। तो वही तो यहाँ लिखा है कि अगर फॉल्स पॉजिटिव ज्यादा होता है तो उसका मतलब है कि प्रिवलेंस कम है। ऐसे याद कर सकते हो, मैं याद करने का तरीका बता रहा हूँ कि प्रिवलेंस कम है, ठीक। तो ऐसे याद कर सकते हो कि अगर ऐसा कोई एमसीक्यू आता है कि किसी जगह पे अगर आपका स्क्रीनिंग टेस्ट की में ट्रू पॉजिटिव बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, यानी वहाँ पे प्रिवलेंस बहुत ज़्यादा हाई होगा। वहीं अगर ट्रू पॉजिटिव फॉल्स पॉजिटिव बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, यानी कि प्रिवलेंस काफ़ी कम होगा। ठीक, तो समझ गए, ऐसे याद कर सकते हो आप स्क्रीनिंग टेस्ट में। अब दूसरी चीज होती है कि भाई sensitivity, एक और ये सब एमसीक्यूज हैं इसलिए थोड़ा थोड़ा सा डिस्कस कर रहे हैं। ऐसे एक एमसीक्यू आया था, sensitivity का मतलब क्या? एक्चुअली sensitivity डिनोट करती है usefulness of a screening test. अब यार इसका मतलब क्या हुआ? स्क्रीनिंग टेस्ट हम इतनी देर से पढ़ते आ रहे हैं, कब से पढ़ते आ रहे हैं, स्क्रीनिंग हम क्या होती है, स्क्रीनिंग क्या होती है? स्क्रीनिंग हम रैपिड टेस्ट लगाते हैं एपरेंटली हेल्दी इंडिविजुअल्स में अनरिकॉग्नाइज्ड डिजीज को ढूँढने के लिए, है ना। तो इसका स्क्रीनिंग का मुख्य उद्देश्य क्या है? स्क्रीनिंग का मुख्य उद्देश्य है बीमार लोगों को ढूंढ के निकालना, डिजीज इंडिविजुअल्स को ढूंढ के निकालना, है ना। यही तो हमारा मुख्य उद्देश्य है ना कि पूरी की पूरी जो पॉपुलेशन है उनमें से कौन कौन बीमार हो सकते हैं उनको ढूंढ के निकालना। तो डिजीज को ढूंढ के निकालना, बीमार लोगों को ढूंढ के निकालना, यानी कि ट्रू पॉजिटिव को ढूंढ के निकालना। तो इसीलिए तो ट्रू पॉजिटिव से मैंने बोला था ट्रू पॉजिटिव निकालने की क्षमता क्या होती है? sensitivity. तो sensitivity बताती है यूजफुलनेस, कितना यूजफुल है आपका स्क्रीनिंग टेस्ट। क्यों? क्योंकि स्क्रीनिंग का मुख्य उद्देश्य ही है कि ऐसे लोगों को ढूंढ के निकालना जो बीमार हो सकते हैं। तो उसमें sensitivity सबसे यूजफुलनेस होती है कि भैया sensitivity जो है वो बताती है कि आपका स्क्रीनिंग टेस्ट कितना उपयोगी है, क्योंकि ज्यादा sensitivity होगी तो ज्यादा ट्रू पॉजिटिव निकल के आएँगे, यानी ज्यादा बीमार लोगों को ढूंढ के निकाल पाओगे। तो sensitivity डिनोट्स कि कितना यूजफुल है आपका स्क्रीनिंग टेस्ट, कितना ज्यादा सेंसिटिव है उतना ज्यादा यूजफुल है। समझ गए? तो ये भी एक एमसीक्यू था। उसके अलावा एक और एमसीक्यू मिला था कि मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या होता है एक गुड स्क्रीनिंग टेस्ट का, एक अच्छे स्क्रीनिंग टेस्ट का सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या होता है। फिर वही चीज कि भैया हम स्क्रीनिंग कर क्यों रहे हैं? हम स्क्रीनिंग कर रहे हैं एपरेंटली हेल्दी इंडिविजुअल्स में से बीमार जो हो सकते हैं उनको ढूंढ के निकालना। तो अब sensitivity क्या करती है? sensitivity आपको ट्रू पॉजिटिव निकाल के देती है कि भैया ये लोग तो बीमार हैं ही। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक स्क्रीनिंग टेस्ट में क्या हुआ? sensitivity हुई, है ना। बहुत सारी चीजें, sensitivity है, specificity है, पॉजिटिव प्रेडिक्टिव वैल्यू है, नेगेटिव प्रेडिक्टिव वैल्यू है। तो sensitivity मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों हुई? क्योंकि वो आपको ट्रू पॉजिटिव निकाल के दिखा रही है, यानी कि तुम तो बीमार हो भाई साहब, डिजीज्ड लोग, ठीक है। तो इसीलिए ये एमसीक्यू भी याद रखना, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको sensitivity में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो यार थ्योरी में ना आपको ऐसा शॉर्ट नोट आ जाता है कि sensitivity पे आपको शॉर्ट नोट लिखो, या आपको वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है कि sensitivity पे वेरी शॉर्ट नोट लिखो, या शॉर्ट नोट आ जाता है sensitivity और specificity के बीच में डिफरेंस बताओ या शॉर्ट नोट लिखो। तो specificity अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, पहले sensitivity के बारे में क्वेश्चंस देख लेते हैं। वाइवा में सबसे पहले पूछा जाता है कि भैया बताओ sensitivity का मतलब क्या होता है, तो ट्रू पॉजिटिव निकालने की क्षमता, ठीक। उसके बाद वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट चीज होती है कि वाइवा पूछ लिया जाता है कि भाई sensitivity का फॉर्मूला बता दो क्या होता है, और उसको समझा दो, इंटरप्रेट कर दो, तो वो भी बताते आना चाहिए, ठीक। उसके बाद बात करूँ अगर मैं एमसीक्यूज की, तो एमसीक्यूज में ना बहुत जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे नोट्स ऑफ लाइफ में, वो सभी एग्जाम से पूछे गए एमसीक्यूज है। तो एक एमसीक्यू तो ये कई बार आया है कि भैया sensitivity का मतलब क्या होता है, तो वही ट्रू पॉजिटिव निकालना, या फिर अगला आया था कि भैया डायग्नोज करना कितने प्रतिशत सिक लोग हैं, या फिर रूल इन करना बीमारी को, तो ये सभी एमसीक्यूज कई बार पूछे गए हैं, तो ये आपको बनने चाहिए। उसके अलावा ना ये एमसीक्यू भी कई बार आया है कि भैया वही है एक्चुअली ट्रू पॉजिटिव ही निकाल रहे हैं सब में, तो कि भैया अगर sensitivity बहुत हाई है मतलब कि टेस्ट पॉजिटिव ज्यादा से ज्यादा बीमार होंगे। इस तरह के एमसीक्यू बहुत बनते हैं कि अगर किसी जगह पे ट्रू पॉजिटिव बहुत ज्यादा है मतलब प्रिविलेंस कैसा होगा, या किसी जगह पे फॉल्स पॉजिटिव बहुत ज्यादा है तो प्रिविलेंस कैसा होगा। ऐसे ही sensitivity पे एमसीक्यू बनता है कि उसका मतलब क्या होता है कि भैया कितना यूजफुल है आपके स्क्रीन टेस्ट, या most important factor screen test का क्या होता है, तो sensitivity. तो इतने एमसीक्यूज तो बनते हैं, तो इतनी चीजें हैं जो आपको एटलीस्ट sensitivity में पता होनी चाहिए, ठीक। उसके बाद हम बात करते हैं specificity की। तो specificity क्या होती है, फिर मैं वही वही बोलूंगा कि भैया इसका जो न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल हमने इसके पहले जो ये two by two table लेना स्क्रीन टेस्ट किया था ना, इसमें हम ये न्यूमेरिकल डिस्कस कर चुके हैं और कि sensitivity और specificity निकाल चुके हैं वहां पे, including positive predictive value, negative predictive value. तो वहां जाके आप इसके पहले वाला वीडियो देख सकते हो। अभी हम थियोरेटिकल पार्ट थोड़ा सा देखेंगे और इंटरप्रिटेशन देखेंगे कि कैसे करते हैं। तो specificity का मतलब क्या है, जैसे sensitivity का मतलब होता है ट्रू पॉजिटिव निकालने की क्षमता, वैसे ही specificity का मतलब पता क्या है, एक टेस्ट की, आपकी जो स्क्रीनिंग टेस्ट है उसकी क्षमता कि कितना वो उन लोगों को ढूंढ के निकाल सकता है जिनको आप बोलोगे भैया तुमको तो बीमारी नहीं है, दैट इज ट्रू नेगेटिव निकालने की क्षमता। ट्रू नेगेटिव क्या होता है, हमने बताया था ना, ये जो ट्रू नेगेटिव होता है उसका मतलब है कि हमारे टेस्ट ने तो उसको नेगेटिव बोला और एक्चुअली में उसको बीमारी भी नहीं थी, दैट इज ट्रू नेगेटिव। यानी कि इन लोगों को आप बोलो कि हाँ भैया तुमको तो बीमारी नहीं ही है, तुम लोगों को तो बीमारी नहीं है। ट्रू नेगेटिव निकालने की क्षमता, ट्रू नेगेटिव निकालने की क्षमता यानी कि ऐसे लोगों को बोलना कि भैया तुमको तो बीमारी नहीं है, बीमारी नहीं है, मतलब कि इन लोगों में से ये जो बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग हैं ना, इनमें जब आपने बोला कि ये इंसान को निकाल, निकाला कि भैया तुम लोगों जो हो वो ट्रू नेगेटिव हो, मतलब कि तुम लोगों में तो बीमारी नहीं है, यानी कि तुम लोगों में से हमने डिजीज को रूल आउट कर दिया है। तो specificity क्यों करते हैं? Specificity is to rule out a disease, कि भैया तुम लोगों में बीमारी नहीं है। समझ गए? तो specificity का मतलब समझ में आया? specificity का मतलब होता है टू आइडेंटिफाई ट्रू नेगेटिव, यानी कि ऐसे लोगों को ढूंढ के निकालना जिनमें आप बोल सको कि हाँ भैया तुम में तो बीमारी नहीं ही है, यानी कि तुम में हम बीमारी को रूल आउट कर सकते हैं, यानी कि specificity is to rule out a disease. समझ गए? तो specificity rule out a disease या ट्रू नेगेटिव निकालने की क्षमता। हमने आ, पिछले वीडियो में देखा भी था कि भैया जो specificity होता है उसकी जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? उसका फॉर्मूला होता है true negative upon total non disease, true negative upon total non disease into hundred. यानी specificity जो है वो ये जो नॉन डिजीज या डिजीज एब्सेंट वाला कॉलम होता है ना, इसमें रहता है इसका पूरा फॉर्मूला। तो specificity क्या है? True negative upon total non disease into hundred. तो समझ गए, specificity वाला कॉलम पूरा का पूरा ये वाला कॉलम specificity वाला कॉलम है, ठीक। तो इसका फॉर्मूला देख लेते हैं कि specificity का फॉर्मूला क्या होता है, true negative upon total non diseased into hundred. दूसरा आपको किताबों में एक्चुअली जो मिलेगा कई जगह वो ये मिलेगा, true negative upon false positive plus true negative into hundred, है ना। तो एक्चुअली जो फॉल्स पॉजिटिव और ट्रू नेगेटिव है इसको आप टोटल नॉन डिजीज ही तो लिख सकते हो। क्यों? ये देखो टोटल नॉन डिजीज क्या होंगे, टोटल नॉन डिजीज होंगे false positive plus true negative, है ना। तो वही तो मैंने बोला कि इन दोनों की जगह पे आप सिर्फ टोटल नॉन डिजीज याद रखो, तो उससे क्या होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो specificity का फॉर्मूला क्या है, true negative upon total non disease into hundred.
That is specificity. Simple, समझ गए? तो ऐसे आप इसके फॉर्मूले को याद कर सकते हो। अब ना इसका जो न्यूमेरिकल है, हमने पिछले वीडियो में जो two by two table of screening test, उस वाले में ना हमने इसका पूरा न्यूमेरिकल सॉल्व किया था कि कैसे कैसे टू बाय टू टेबल बनाते हैं, कैसे उसकी sensitivity, specificity, positive predictive value, negative predictive value निकालते हैं। तो वहां पे हमने specificity निकाली थी, तो वहां पे जाके आप उसको देख सकते हो। ठीक, अभी थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट देख लेते हैं। अब ना जैसे कि मैंने sensitivity में बताया था, specificity में भी आपको न्यूमेरिकल जब आएगा उसके बाद आपसे पूछा जाएगा calculate the relevant data and interpret your result. तो रेलेवेंट डेटा में तो आप स्क्रीनिंग वाले चैप्टर से अगर न्यूमेरिकल आएगा तो आप sensitivity निकालोगे, specificity निकालोगे, positive predictive value, negative predictive value निकालोगे। फिर इंटरप्रेट योर रिजल्ट जो है ना, तो sensitivity वाला तो मैंने पिछले पहले बता दिया, specificity का रिजल्ट कैसे इंटरप्रेट करेंगे वो बता देता हूँ। तो मान लो कि आपने पूरा न्यूमेरिकल में लगाया और आपका आंसर आया 90। तो 90 अगर आपका आंसर आएगा तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आपकी जो स्क्रीनिंग टेस्ट है उसकी specificity 90% है। तो इसको इंटरप्रेट कैसे करोगे, लिखोगे कैसे? इसको ऐसे लिखोगे कि 90% जो नॉन डिजीज्ड लोग हैं ना वो ट्रू नेगेटिव रिजल्ट देंगे, जबकि बाकी बचे हुए 10% जो लोग हैं वो फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट देंगे। समझ में आया? सिंपल। देखो जो मैंने sensitivity में समझाया था वैसे ही है कि specificity है क्या। specificity है ट्रू नेगेटिव निकालने की क्षमता, और specificity में आप क्या कर रहे हो, true negative divided by total non diseased कर रहे हो, है ना। तो अगर आपका sensitivity जो specificity जो है वो 90% आई है, उसका कहने का ये मतलब है कि मान लो कि जो ये टोटल नॉन डिजीज्ड लोग थे, है ना, ये नॉन डिजीज्ड लोग 100 थे, मतलब आपको पता है कि टोटल हमारे पास जो लोग हैं उनमें से 100 ऐसे हैं जो बीमार हैं और 100 ऐसे हैं जो बीमार नहीं हैं। तो ये जो 100 नॉन डिजीज्ड लोग हैं, जब आप में आपने इनमें स्क्रीनिंग टेस्ट लगाया जिसकी specificity 90% है, तो ऐसे स्क्रीनिंग टेस्ट जो है वो 90% ट्रू नेगेटिव जो है, 90 लोग उसमें ट्रू नेगेटिव निकल के आएंगे, जबकि सिर्फ 10 लोग होंगे जो फॉल्स पॉजिटिव निकल के आएंगे। समझ में आया कि अगर आपको पता है कि भाई ये 100 लोग हैं जिनमें बीमारी नहीं है अब आपने उनमें स्क्रीनिंग टेस्ट लगाया और आपको पता है कि इसकी specificity 90 है, तो इन 90 है तो जो 100 लोग हैं ना उनमें से 90 लोग ट्रू नेगेटिव निकल के आएंगे और 10 लोग फॉल्स पॉजिटिव निकल के आएंगे। तो ये एक्चुअली इसका इंटरप्रिटेशन है कि अगर आपका आंसर 90 आता है तो आप बोलोगे specificity 90 है और उसके इंटरप्रिटेशन में लिखोगे नाइन, अगर नॉन डिजीज पर्सन जो है उनमें से 90% लोग ट्रू नेगेटिव रिजल्ट देंगे, जबकि 10% नॉन डिजीज लोग फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट देंगे इस स्क्रीनिंग टेस्ट से जिसकी specificity 90% है। समझ गए? तो इतनी चीजें हैं जो आपको specificity में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की तो यार थ्योरी में ना वेरी शॉर्ट नोट में आपको specificity पूछा जाता है, तो थोड़ी सी जानकारी इसमें लिख सकते हो आप। वहीं शॉर्ट नोट में आपको specificity, वो sensitivity और specificity के बीच में डिफरेंस पूछा जा सकता है, तो वो बताते आना चाहिए। और अगर मैं बात करूं एक सवाल की, that is differentiate between sensitivity and specificity, अगर आपको थ्योरी में आता है तो आपको क्या-क्या लिखना है। तो देखो, पहली चीज तो आप यही निकालोगे कि specificity क्या होती है। specificity होती है ट्रू नेगेटिव निकालना, जबकि sensitivity क्या होती थी, ट्रू पॉजिटिव निकालना। specificity क्या होती है, रूल आउट करना डिजीज को, जबकि sensitivity क्या होती थी, रूल इन करना डिजीज को। समझ गए? और इनफैक्ट तीसरे में आप ये भी बोल सकते हो कि अगर आपको specificity 90% होती है तो उसका मतलब क्या है, तो उसका इंटरप्रिटेशन लिख सकते हो। ऐसी sensitivity 90% क्या होती है उसका इंटरप्रिटेशन लिख सकते हो। वहीं specificity का फॉर्मूला लिख सकते हो, वहीं sensitivity का फॉर्मूला लिख सकते हो। कितने सारे डिफरेंस आप लिख सकते हो इसमें, ठीक है। तो एटलीस्ट ऐसे अगर आपको शॉर्ट नोट आता है sensitivity और specificity के बीच में डिफरेंस का, तो आप लिख सकते हो दोनों जगह से चार पांच पॉइंट उठा के, ठीक। थ्योरी के बाद अगर मैं वाइवा की बात करूं तो वाइवा में आपसे पूछा जाता है कि specificity का मतलब क्या होता है, तो वही ट्रू नेगेटिव निकालने की क्षमता या रूल आउट करना डिजीज को, ठीक। उसके अलावा specificity का फॉर्मूला आपसे पूछा जाता है और बोला जाता है मान लो अगर इतनी specificity है टेस्ट स्क्रीनिंग टेस्ट की तो उसको इंटरप्रेट करके बताओ, तो वो भी बताते आना चाहिए, ठीक। उसके अलावा ना न्यूमेरिकल में आपसे पूछ लिया जाता है, न्यूमेरिकल आपको स्क्रीनिंग टेस्ट वाला दे दिया जाता है और बोला जाता है कि भैया कैलकुलेट द रेलेवेंट डेटा, और उसमें फिर आपको निकालना पड़ता है sensitivity, specificity, positive predictive value, negative predictive value. तो वहां पे भी आपको न्यूमेरिकल में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्रैक्टिकल के लिए, ठीक।
उसके बाद अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे हमारे नोट्स और स्लाइड्स में वो सभी एग्जाम से पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एमसीक्यू इस पे तो कई बार पूछा गया है कि भैया specificity का मतलब क्या होता है, तो उनको ढूंढ के निकालना जिनको बीमारी नहीं है, या फिर ट्रू नेगेटिव ढूंढ के निकालना, या फिर रूल आउट करना डिजीज को, ये होती है specificity. तो इन इन चीजों पे एमसीक्यू आए हुए हैं, तो ये ये चीजें आपसे बननी चाहिए। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको sensitivity और specificity में पता होनी चाहिए, थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से, न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, वाइवा पॉइंट ऑफ व्यू से। In fact theory point of view से आपको जो पता होना चाहिए कि भैया sensitivity और specificity में क्या डिफरेंस होता है, इसलिए मैंने इन दोनों को एक साथ पढ़ाया। ठीक है, तो इतनी चीजें हैं जो आपको sensitivity और specificity में पता ही होनी चाहिए। Thank you.